और यहां पे तुम्हारा भाई चार के चार बंदों को अपने सस्ते उजी की स्प्रेसे ले जाता है मतलब पहले मुझे लगा था यार दो ही बंदे होंगे भाई दो से ये चार में कब बदले मुझे समझ तक नहीं आया तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और सौगत्य आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे हुए भबजी दो मुबाईल गेम प्ले वीडियो में मतलब यार यह इंटेंस भी है और गलत सीन भी इसमें दबा दबा के हैं और यार इस गेम में जो ही उजी का स्प्रे पढ़ता है न भाई मज़ा टैप आजाता है बिलकुल मतलब चार बंदे होते मेरे पे गोलिया भी नहीं होती लेकिन तुम्हारा भाई उजी से जुगार लगा लुगा के पेल देगा बंदों को खेर फिलाल तो यार मिल्ट्री रेरी आ रखे हैं हरा हेलमेट के नाम पे ये सस्ती टोपी और एक सोडगन मिलिये मुझे अभी अभी और इस बंदे को पेलते यार कते ही टाइगर सीरॉफ वाली फिलिंग आगे बिलकुल मज़ा टैप आ गया मतलब पहले मैं इसे दो सोडगन पेलता हूँ कुछ नहीं उखडता मैं बोलता हूँ यार कूट जाओ वैसे भी निहत्ता भग रहा है यार कूट के पेलो इसे और हवा में उद आते आते भाई नौक कर देता हूँ और पेटी बन चुकी है अभी देखो सीन क्या हो रखा है दो स्कॉर्ड उधर की साइड उत्री थी जिदर मैं भग रहा हूँ और एक बंदा मैं इनका पेल उचुका हूँ और एक और बंदा दिखता है मुझे सफ़ित कपडों में बिलकुल और यहाँ पे दूजी किल करते ही बंदे की सीधा पेटी बन जाती है तो इसका मतलब भया सीन ये हो रखे कि भाई दो सकॉर्ड उत्री थी आपे जहां तक मुझे पता है उनके दो बंदे किसी और ने पेल दिये और दो को मैं पेल चुका हूँ लेकिन अभी वो बंदे बा अब आपने इच्छा धारी साप सुनाओगा कच्छा धारी साप सुनाओगा ये कट्टा धारी साप है अब कट्टा धारी साप अपनी जगह में और हमारे भाई की नसली अंग्रे जी अपनी जगह में आर क्या ही हो गया पता नी खेर अब अंग्रे जी को साइड में हताओ बात करते हैं हमारे कट्टा धारी साप की लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं एक PUBG टूर्नमेंट एप की जिसकी मदद से आप PUBG के कई सारे सोलो डूओ स्कॉर्ड टूर्नमेंट्स खेल सकते हो और अच्छा खासा पैसा अन कर सकते हो तो यार इस एप का नाम है अर्निंग अड्डा और यहाँ पे डेली सोलो डूओ स्कॉर्ड सबके टूर्नमेंट होते रहते हैं जिसमें आप एजीली एंटर कर सकते हो आपको बस जॉइन का बटन दबाना है और उसके बाद अपनी PUBG ID डालनी है उसके बाद आपको 10-15 मिनिट पहले ID पासवर्ड मिल जाएगा तो आप आराम से मैच खिल सकते हो और इसमें entry fees बहुत ही काम होती है और winning price काफी गुना ज़्यादा बड़ा होता है entry fees से compared और इसमें आपको refer and earn भी मिल जाता है तो आप अपने दोस्तों को invite करके भी पैसे earn कर सकते हो इस app में और यहाँ पे पैसे add और withdraw करना बहुत आसान है आप आराम से PTM या फिर UPI की तुरू पैसे add और अपनी GTV earnings आराम से withdraw कर सकते हो तो आप इस app को जरूर ट्राय करके देखो यार लिंक description में होगी बिल्कुल top में हाना अब देखो मुझे ठीक से नहीं पता वो किधर लेटा आवा था मेरे ख्याल से यहीं पे लेटा था उसके बाद उठके भगने की कुशिस की इसने खेर जो भी यार मतलब देखो वाई साब कई परकार के होते हैं आज मुझे कटा धारी साब भी देखने को मिल ही गया मतलब तरस गया था यार मैं कई दिनों से वही ग्रोजा धारी साब M249 UMP वगएरा यहीं लेके बैठे पड़े होते थे भाई आज एक नया टैप का मिला कटा धारी यार कटा धारी साब बिलकुल तो इससे थोड़ा बात करने की कोशिश करने के बाद वारता लाप करने की कोशिश करने के बाद उसकी पेटी बना दी क्यूंकि मुझे नहीं पता आप कौन सा धारी सांप होगा वाँ पे और फैक्टरी में बंदे गए थे तो उन्हें भी देखना है अब दोनों बंदों को थोड़ा थोड़ा गोली पेल चुकाओं में तो या रस कैसे न करें हना अभी देखो मुझे दोई बंदे भगते वे दिखे हैं न वहाँ पे चार कब हो जाएंगे भाई आपको पता नहीं चलने का क्यूंकि मुझे खुद पता नहीं चलता और ये देखो क्या होता है आगे भगते भगते अब देखो मेरे पे गोली के नाम पे बहुत ही गम बाकी है पांच की गोली लेकिन फिर भी बरबाद करेंगे अब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डैमेज दे दे के मेरी M4 की सारी गोली खतम हो चुकी है और यार उजी की गोली ऐसे खतम होती है न जैसे हलवाओ लेकिन कोई नियार अब क्या कर सकते हैं जो है उसी से काम चलाएंगे और उजी काफी बढ़िया गन है क्लूज रेंज के लिए और यहाँ पे तुमारा भाई चार के चार बंदो को अपने सस्ते उजी की स्प्रेसे ले जाता है मतलब पहले मुझे लगा था यार दो ही बंदे होंगे भाई दो से ये चार में कब बदले मुझे समझ तक नहीं आया और उपर से बहुत खेर इस बोट को अता हटाओ यार वहाँ पे दो बंदे थे दो को पेला मैंने देखा एक और बाकी है मैंने बोला यार अब रिलोट कर दिया है तो यार सिधा पेटी बनेगी मेरी तो मैंने बोला ऐसी कि तैसी सपरे ट्रांसफर करते हैं और भाई जो भी गोली बची कुछी थी उससे तीसरा बंदा भी ले गया एकी सपरे में और आखरी बंदा सामने से आया और पांच-छे पतानी कितनी गोली बाकी थी उजी में उससे भी पेल दिया इसको तो भाई लोग यार उजी के लिए इस सस्ते सपरे वगएरा के लिए इस सकौड वाइप के लिए एक लाइक पेलना मत भूलना यार पेल के रख दो कते नीला टैप कर दो लाइक के बटन को हना क्या पता आपको भी मज़ा टैप आजाए बिलकुल पेल के रख दो यार लाइक के बटन को नीला टैप कर दो हना और इस बार हाथ मैंने कुछ ज़्यादा जोड से पटक दया लेकिन कोई बात नियार आप अपना अंगूठा या नाक पट को लाइक की बटन पे बस नीला टैप कर दो उसे और उसे के साथ मैं पोचंकी आ चुका हूँ बाकी बंदे ठिलाने अब काफी घंटे गाड़ी चलाने के बाद आखिरकार मुझे बंदों का थोड़ा सा मिलता है कि हाँ भाई यहाँ पे बंदे जिन्दा है तु भाई इतने खुसी मैं मैं गाड़ी पेड़ पे पटक देता हूँ क्यार यहाँ पे बंदे उधर की तरफ गोली गारी चला रहे थे तो देखना है कि भाई सीन क्या चल रहा है और यहाँ पे जो ही बोट फायर होगी नयार बिलकुल मज़ा टैपा जाएगा मतलब उन लोग को पता होता है कि हम बोट नहीं है फिर भी वो जो खुजिली होती ह यहना वो रोक नहीं सकते आप लोग तो हाँ तैयार हो जाओ क्योंकि गलत सीन होने वाले यहाँ पे अब यार बोट फायर के लिए एक चीज बहुत जरूरी है वो है भाईया धीरच और यार अंगरेजी में क्या बोलते हैं पेशंट हाँ अगर आप पेशंट नहीं है ना क कद्दू भी नहीं कर पाओ गया बोट फायर तो यहाँ पर मैं बिल्कुल चलाता रहता हूं अब यह जो मैंने किया ना यह जो हरकत की यह मैंने सिर्फ इसलिए किया क्योंकि वो एक सस्ती गन यानि की युम्पी चला रहा था कोई भी और गनूती ना मेरे ख्याल से यार मै बोट फायर से इतना तो हुआ कि वो लोग हमारी तरफ आए और बिल्कुल पीक पाक करके नेट कर रहे थे तो दो नौक कर दिये हैं अब एक बचेवे बंदे को पेलना है और यहां पे इन तीनों बंदों को पेल दिया जाता है हरा देखो अब बोट फायर से फायदा ये हुआ कि ये लोग केंपिंग नहीं कर रहे थे क्यूंकि अगर देखो हम लोग रस करते ये घर पे कैंप करते रहते करते रहते बैठे रहते एक जगा और जैसी हम बहार आते यार ये पेल के पेटी बना देते तो हमने बोट फायर की वो लोग देखना है इन्हें पता चल गया कि बोट ना है यहां पे कोई ना कोई बन्दे के ही कारणा में ये लेकिन इन लोगों ने ने डूट करने की सोची और दोनों को पेल दिया मैंने और उसके बाद आके आखरी बन्दे को भी पेल दिया अब देखो उजी एक बहुत बढ़िया गन है लेकिन अगर आपको चाहिए प्रिफायर देने की चीज हरा अगर आपको प्रिफायर देना है तो यार जब तक आप प्रिफायर वागेरा दोगे न उजी की गोलिया खतम हो जाएगी मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कई बार मैं ठिल गया हूँ उजी में क्या होता है आपको तभी गोली चलानी पड़ती है जब आपको बंदा दिख रहो क्योंकि अगर देखो 35 गोली होती है कब खाली हो जाती वो 35 गोली पता तक नहीं चलता इसलिए अगर आप प्रिफायर देती हो जी से तो अपने रिसक में देना कहीं ऐसा नहों कि 30 गोली अपने प्रिफायर में पेल दी क्योंकि बहुत तेजी से निकलती है और सिर्फ 5 गोली बंदे को लग रही है यार कुछ नहीं होगा गलत सीन होंगे वहाँ पे क्यार M4 मैंने रखी रखी अपने साथ था ना क्योंकि सही है यार मतलब प्रिफायर के लिए कोई तो गारों नीची है और आगे एक गाड़ी दिखती है हमें और यहां पे हमारे भाई एक गाड़ी में बैठे बंदे को बहुत लो कर देते हैं फिर मैं अपना आके मू दिखा के वह या M4 चिपका देता हूँ एक आद गोली लगती है और पेटी बन जाती है इस बंदे की अपने को किल मिल चुकी है लेकिन इसका टीमेट इधर ही कही आके भग चुका है भाई उसने गाड़ी कब वहाँ पे गुसा दी हमें पता भी नी चला मुझे लगा था आगे भगेगा लेकिन पीछे देखते तो गाड़ी उस बंदे की वहीं पे रुकी पड़ी है तो देखो वो जो गर्राज है भाई या उसी के अंदर बंदा बैठा पड़ा है कोई भी क्या करेगा अगर आपको बंदा सामने दिख रहा है वो ठीपी पी ले रहा है आप नेट कर सकते हो तो यार कोई भी बंदा नेट करेगा हना तो मैं भी वही करता हो यार बिलकुल लेकिन देखो आप सीन क्या है आपको भी पता है मेरे को भी पता है मेरे नेट कितने सस्ते हैं तो नेट करने के बाद भी मैं कुछ भी नहीं उखाड पाता और मेरा ये सस्ता नेट देके हमारे टिमेड भाई भी बिलकुल पागल टेप हो जाते कि भाई कैसे कोई इतना सस्ता नेट कर सकता है खेर इसे उजी से ही पेलना पड़ेगा और एक और बात ये है कि यार OG 1 vs 1 के लिए बहुत बढ़िया है अगर आप अपना सप्रेव अगेरा कता इस घर भयंकर वाला समाल लेते हो तो आप दो बंदे पिल दोगे ठीक है तीन भी अगर तब पेल सकते हो जब लोगों की हेल्थ कम हो क्योंकि देखो इस बंदे को मैंने पेला ठीक है मेरे ख्याल से सारी गोली मैंने लगाई उसके भलाई पाउपू में लगी हो लेकिन हाँ सारी की सारी गोली लगी जहां तक मुझे पता है और उसको पेलने के बाद उसकी पेटी बनने के बाद मेरे पे सिर्फ तीन गोली बाकी थी तो यह यार देखो अगर उन में से भी मैं प्री फायर करता तो शायद ही वो बंदा ठिलता खैर जो भी हो अपन इधार आते हैं देखते कि यार डिरॉप में कुछ खतरनाक मिल जाए AUG होती है जो की काफी बढ़िया गने लेकिन यार उसका रिलोड टाइम भाई पूछो मत मतलब इतने देर में आप किचन में जाके हलवा बनाके खालोगे तब जाके गनरी लोड होती है ठीक है यह कुछ ज़्याद है यार टाइम लगता है अगर आपके पास वो एक्स्टेंड है कोई समझ जा है यार वो महंगा वाला जो भी होता है अब उस गाड़ी में मेरे ख्याल से चार बंदे होते तो मैं बोलतो भाईया भग लो यहां से और हम फिर भी फ़ज जाते हैं मतलब हम गाड़ी वालों से बचने के लिए इधार आए और इधार पूरी सुकॉड बैटी पड़ी है यहां पे अब यहां पे हमारे भाई पूरी जान लगा कि चिलाते हैं हना भाईया सैक में बंदा है मैं बोलता अरे भाईया क्या हो गया मैं सुनता नहीं ठीक है जैसी चिलाने की आवाज आती है जैसी आवाज बढ़ती है मैं बोलता यार जो भी एक गलते भग लो यहां से तो मैं पीछे आता हूँ और दिवार के कवर में आने के बाद भी गोली लग रही है खेर उसकी बात नहीं करेंगे यार क्या फाइदा यार बबजी तो बीजी है कपड़े बुनने में अब ये जो साक में बंदा होता है यार पहले तो सही था है ना क्योंकि हमें पता नहीं था वो वहां पर है लेकिन यार जैसी पता चलता है वो तब भी अंदर रहा तो उसका ठिलना तय हो चुका था कते मोली मूली जलती बोतल में आग फेकता हूँ वहाँ पे वो बाहर आता है कते उजी पेल देता हूँ तो हाँ उसकी पेटी बन चुकी है अभी भी तीन बन्दे बाकी है क्योंकि यार फुटी स्टेप जो आ रहे है न यार बहुत ही ज़ादा दवाक आ रहे है तो देखो अब मैं बोलता हूँ यार नेट करने का तो मन नहीं कर रहा है लेकिन हमारे भाई बोलते है यार कर ले क्या पता कुछ फट जाए हाना क्योंकि यार गलती तो होती रहती है जिन्दगी में क्या पता पबजी में भी हो जाए गलती और गलती से नेट फट जाए तो मैं बोलता हूँ ठीक यार फेक देता हूँ एक उपर और यहां पर मैं बहुत ही खुस हो जाता हूँ मतलब एक तो मेरा नेट फटा और उसके साथ बंदा बीठिल गया और यह पता नहीं क्या ही हील कर रहे होते तो इन दोनों की पेटी बना दी अब एक बंदा आगे बाकी है और आकिर कार फाइनली यह बंदा ठिली जाता है मतलब पहले इसे क्या-क्या नहीं पटका है मैंने इसे पेलने के लिए उजी की सारी गोलिया चला दी है थोड़ी सी बाकी थी M4 से प्रीफाइर दिया यार क्या-क्या नहीं क्या लेकिन आखिर कार बंदा ठिल जाता है लेकिन भाई खतरनाक बंदा होता है यार जाते जाते डेमेज दे गया लेकिन कोई नहीं मतलब देखो यार लूट की कमी है नहीं ये हरी पेटिया इतनी सारी पड़ी है यहाँ पे कि जन्मो जन्मो तर लूट सकता हूँ यहाँ तो जो भी बची कुछी लूट होती है मैं उठा लेता हूँ अब देखो यार उजी बढ़िया गन है बहुत ही ती ओर यहां पर कि भाईया M.O.M.O. के चक्कर पढ़ रहे हाना कते कम पढ़ रही M.O. और दूसरी चीज यार कि मुझे AWM मिलती है अब कोई बंदा कैसे अपमान कर सकता है AWM का मतलब कई पे नहीं चलाऊंगा मैं किसी को नहीं पेलूंगा इसको इससे लेकर लेकिन यार देखो AWM अगर आप छोड़ते हो तो यार अपने रिसक में छोड़ना क्योंकि जब भी मैं AWM और ग्रोजा चोड़ता हूँ ना मेरे साथ गलत सीन होते भाईया पाप चड़ता है कता ही इसलिए भाईया AWM है उठा लो ग्रोजा है उठा लो छोड़ने का कोई सीन ही नहीं है उन्हें क्यार यहाँ पर मैं AWM उठा लेता हूँ जोन अपने पर यह होता है तो थोड़ा होल्ड हार्ड कर लेते हैं लेकिन कब तक यार अपने पर जोन कब तक रहेगा इतनी तगड़ी भी नहीं है अपनी किसमत तो देखो उपर से बंदे भगते वे दिखते मुझे मतलब दिखे उते यार आते वे लेकिन मैं पेल किसी को नहीं पाता ख्यार यहाँ पे मैं बस इंतिजार कर रहा होता हूँ की जोन हमें धोका दे और यार जाना पड़े भगभुक के जोन में उपन में बिल्कुल अब यहाँ पे तुम्हारा भाई गणित लगाने की कुशिस करता है हाना तो देखो दो बंदे मुझे उपर दिख गए दो हम है बचे बाकी के दो मतलब अब देखो यार कहा होंगे आगे से भी गूली गाली चलेगी अभी तो हाँ उधर पे ही बंदे बैठे होंगे जोन में साप सुब बन रखे होंगे तो मैं पस इनते जार कर रहा हूँ कि यार कोई दिख जाए मुझे और कोई नहीं दिखते है यार मतलब जो भी दिखेगा हाना समोक वागेरा भी हुआ है आगे तो पेलते हैं कोशिस करते हैं पेलने की अब देखो यहां पे समोक भी ओर रखा है गोली भी धेड़ पैड़ चल रही है बंदे भी ठिल रहे हैं लेकिन मुझे कद्दू कोई नहीं दिख रहा है यार मतलब पूरी जान फिले लेकिन बंदा दिख के नहीं देता है और अखिर कार जब एक बंदा दिखता है जब मैं उसे पत्ते में एऐजस्ट करके पेलता हूँ वो ठिल के नहीं देता अना उपर से जोन ने भी धोका दे दिया है जैसा कि मैंने बोला है टाइम टाइम की बात है थोरे टाइम बात जोन धोका दे ही देगा तो जोन भी अपने पे नहीं है अपन पे भाईया कद्दू कुछ नहीं बचाए यहाँ पे जोन के नाम पे तो हम बोलते भाईया रस कर दो चाहे जो भी हो और जहां तक मुझे पता है बंदे लेफ्ट में है उपर की साइड लेकिन मैं गलत हुताओं और तयार हो जाओ क्योंकि असली गलत सी न यह है अरे भाईया किधर जाना है भाई इतने जोस में किधर किस बात का जोस था यह मतलब वो बंदा देखता है कि यहाँ पे हम गोली बारी चला रहे हैं वो भाई थर्ड पार्टी करने के लिए इस कदर थर्ड पार्टी करता है कि भाई बग्गी के साथ वो भी जोन के बाहर जाता है हवा में उड़ते वे जाता है मतलब मैं देख रहा हुता हूँ मैं दिमाग में सोच चल रहा हुता है कि भाई ये क्या है और ये क्यूं है ठीक है एक टाइम के लिए तो भाई मुझे लगा था भाई ये थर्ड पाटी करने आएंगे अब ठिला के रख देंगे लेकिन यार उसकी बग्गी भी बाहर जाती ह ये जोन के वो भी जोन के बाहर सीधा नौक होता है और देखो हम इतने धीट इंसाने की भाईया पेल के तो रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए तो जोन के बाहर भी उसकी पेटी वनाई और उसका टीमेट पीछे से आ रहा होता है अच्छा वह उसके साथ नहीं था उसका टी एक पेल दो मतलब भाई पूरे जूस में आये थे यार एक टाइम के लिए टाइगर शीरॉप भी फेले यार इस चीज के पीछे मतलब क्या ही बंदा था भाई ये खतरनाक बहुत इसे वह या पिच्चर पुच्चर में डाल दो कता ही बिल्कुल हवा में उडाने इसे जाके खेर आज की विडिव में इतने भाई लोग यार अगर आप यहाँ पे नए हो तो सब इसक्राइब करो और भी ऐसे गलत सीन के लिए तूकि यार ऐसे गलत सीन अपने साथ डेली होते रहते हैं और अगर आप यहाँ पे नए हो अरे ये तो बोल दिया यार और जाते जाते ट पूर्णामेंट एप को चेक आउट करना मत भूलना उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टोप में तो कल मिलते भाई लोग यार बाई बाई झाल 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 झाल